नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव हमेशा की तरह ज़रूर लिखिए। तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि महाशिवरात्रि जो 1 मार्च दिन मंगलवार को पड़ा है, तो हमें पूजा किस मुहूर्त में करनी है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, वो शाम के पूजा हम किस समय से किस समय तक करेंगे शुभ मुहूर्त में, और सुबह की पूजा हम किस समय करें, तो ये भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। दूसरी बात क्या है कि अगले दिन जब हम चतुर्दशी तिथि में पारण करते हैं तो पारण में कौन सी हमें एक गलती नहीं करनी है, नहीं तो पूजा का हमें संपूर्ण लाभ नहीं मिलता है, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तीसरी बात क्या है कि हम दीदी शिवरात्रि के दिन बाल धोकर स्नान कर सकते हैं, या वो इस मतलब नॉर्मल बाल धोना हो या वो पीरियड वाला बाल धोना है तो धो सकते हैं कि नहीं धो सकते हैं, तो ये भी मैं आपको बताऊंगी। तीसरी बात क्या है, पीरियड के कितने दिनों के बाद हम शिव जी की पूजा कर सकते हैं, तो इन सभी महत्वपूर्ण बातों को हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि शिवरात्रि सभी को मालूम है कि 1 मार्च को पड़ा है, दिन है मंगलवार, ठीक है। तो आपको पूजा कब से प्रारंभ करनी है, ब्रह्म मुहूर्त में से ही पूजा प्रारंभ हो जाएगा। तीन बजकर सोलह मिनट सुबह प्रातः तीन बजकर सोलह मिनट से ही पूजा मंदिरों में प्रारंभ हो जाता है। आप एकदम आराम से कर सकते हैं। और दोपहर में आपको पूजा बस नहीं करनी है, लेकिन आप चाहें तो चार पहर की पूजा इसमें किया जाता है, लेकिन तीन बजकर सोलह मिनट से आप कभी भी मंदिर जा सकते हैं, क्योंकि सुबह में हम जाते हैं ना तो मंदिर भी थोड़ा सा खाली मिलते हैं हमें। तो जितनी बहनें हैं जिनको गठबंधन करना है या विधि विधान से शिव जी की पूजा करना है शांति से, तो सुबह ही जाकर कर लीजिए, ठीक है। शाम की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है तो वो भी जान लीजिए। तो शाम को भी आप लोग पूछते हैं कि दीदी समय नहीं है तो शाम को हम पूजा कर सकते हैं, तो बिल्कुल कर सकते हैं। शाम को आपको छः बजकर बाईस मिनट से पूजा के लिए शुभ मुहूर्त प्रारंभ हो जा रहा है और रात बारह बजकर तैंतीस मिनट तक आप पूजा कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी हो गया। और अगले दिन जो चतुर्दशी तिथि है बुधवार को 2 मार्च को, तो जब हम देखिए सुबह आपको स्नान आदि से निवृत्त होकर अच्छे से पूजा पाठ करके ही आपको कुछ भी अपने मुख में डालनी चाहिए। पारण का भी बहुत अधिक विधि विधान है, ऐसे तैसे ये ना कि व्रत बीत गया तो चलो हम कुछ भी खा लें सुबह, अब कल व्रत था आज क्या लेना देना है, ऐसी बात नहीं है। सुबह उठकर आपको स्नान करके भगवान का पूजा पाठ कर लीजिए, उसके बाद ही आपको कुछ भी पारण करनी चाहिए। और पारण में एक गलती मत कीजिएगा, सो उठ के ऐसा ना कि पहले हम ब्रश ही करते हैं तो ब्रश मत कीजिएगा। किसी भी व्रत के लिए मैं बता दे, पहले भी मैं बता चुकी हूँ, अभी भी बता दे रही हूँ कि किसी भी व्रत के पारण के दिन आपको मुख में अपने ब्रश नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि उसी ब्रश से हम जो नॉन वेज खाते हैं वो भी ब्रश करते हैं, लहसुन प्याज हम खाते हैं तो उससे भी ब्रश करते हैं। तो सो उठ के पारण में ऐसा ना कि सुबह उठते ही हम ब्रश ही मुँह में डालनी है, तो मुँह में ब्रश मत डालिएगा चतुर्दशी तिथि के दिन, मतलब पारण के दिन 2 मार्च को, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा, या तो दातुन मिल जाए तो दातुन से कर लीजिए, दातुन नहीं मिलता है तो अपने उंगली से पेस्ट लगाकर या पाउडर लगाकर जिस चीज़ से आप ब्रश करती हैं ये उंगली से कर लीजिए या आप दातुन कर लीजिए, ठीक है। लेकिन ब्रश मुंह में सो उठ के मत डालिएगा, तो इस बात का आपको ध्यान रखनी है पारण में। तीसरी चीज़ क्या है कि हम शिवरात्रि के दिन बाल धो सकते हैं कि नहीं धो सकते हैं। तो देखिए, शिवरात्रि जो है मंगलवार को पड़ा है, तो शिवरा शिव जी की पूजा ऐसे तो नियम है कि किसी मतलब जैसे सुहाग वाले जो ही व्रत है, तीज, जितिया, छठ पूजा, करवा चौथ, इसमें व्रत के दिन बाल नहीं धोया जाता है, जो कि बिल्कुल शुभ नहीं है। लेकिन शिवरात्रि व्रत में अगर आप चाहें लहसुन प्याज खाए हैं या किसी कारणवश आप बाल धो सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। आप शिव जी की पूजा बाल धोकर स्नान करके भी जाकर कर सकती हैं। और अगर पीरियड का बाल धोना है तो वो भी आप आराम से मंगलवार को धोकर फिर शिव जी की पूजा, अगर उस दिन आपका छः दिन हो जाता है या पाँच दिन हो, पाँच दिन पर तो हम शिव जी की पूजा नहीं कर से कर सकते हैं, लेकिन आप बाल धो सकती हैं, ठीक है। अगली चीज़ क्या है कि कितने दिन पर हम शिव जी की पूजा करें। तो देखिए, देवियों की पूजा पाँच दिन पर करते हैं, लेकिन जो पुरुष हैं, महादेव हैं, जो देवतागण हैं, उनकी पूजा हम पाँच दिन पर नहीं करते हैं। उनकी पूजा हम कम से कम छः हो जाए तो ठीक है। अगर आप पूरी तरह ठीक हो गई हैं, छः दिन हो गया है, तो आप पूजा कर सकती हैं शिव जी का, क्योंकि साल में एक बार आता है महाशिवरात्रि और फिर पूजा रह जाए, व्रत हम रखें और फिर पूजा ना करें तो अच्छा नहीं लगता है। लेकिन मान लीजिए कि पहली बार उठाना है तो आपको उठानी नहीं चाहिए अगर पीरियड चल रहा है तो। लेकिन ऐसे मान लीजिए कि पूजा नहीं करनी है, एक दिन दो दिन हुआ है तो हमारे तरफ तो हम लोग व्रत भी नहीं रखते हैं। आप अपना देख लीजिए, व्रत रख के क्या फ़ायदा दो दिन और एक दिन में, जब पूजा ही नहीं करनी है तो व्रत का क्या फ़ायदा। तो आप देख लीजिए, अगर आप सालों साल से करते आ रही हैं तो आप रख सकती हैं, लेकिन हम लोग नहीं रखते हैं, लेकिन करने लायक है तो हम रखते हैं। तो छः दिन अगर हो गया है तो आप शिव जी की पूजा कर सकती हैं। ऐसे तो नियम है सात दिन पे, सातवें दिन से करनी चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं, आप छठे दिन भी बाल धो के स्नान करके आप पूजा कर सकती हैं। तो ये तो ये भी हो गया कि आप लोग को नॉर्मल बाल धोना हो, ऐसे जो हम धोते हैं, या आपको पीरियड का धोना है तो आप मंगलवार को बाल धो सकती हैं। अगर आपके यहाँ नहीं धोया जाता है तो ना धोएं, लेकिन पीरियड वाला तो हम लोग मंगलवार को धोते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, आप धो सकते हैं। आप अपना देख लीजिएगा। अगली चीज़ क्या है कि हर सुहागिन महिलाएं गठबंधन कैसे करें, आप लोग पूछते हैं। तो देखिए मैं कई ऐसे वीडियो ना डाल चुकी हूँ, तीन चार वीडियोज मैं डाल चुकी हूँ कि आप लोग को उससे कुछ लाभ मिलेगा। उसमें सब कुछ मैं बता चुकी हूँ, विधि विधान कैसे हमें पूजा करनी है, कैसे गठबंधन करना है, शिव जी की पूजा कैसे करनी है, सब कुछ आप मेरे चैनल पर आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। तो यही सब बातें मुझे आपसे कहनी थी और ध्यान रखिएगा। और पारण के दिन कुछ नॉनवेज वगैरह आपको नहीं खानी चाहिए, किसी भी व्रत के पारण में नॉनवेज ना खाएं। आप लहसुन प्याज तो वो भी कई लोग नहीं खाते हैं, लेकिन कई ऐसे लोग हैं कि आप अगले दिन से नॉर्मल भोजन कर सकते हैं, लेकिन भगवान को भोग लगाने के बाद, उनकी पूजा अर्चना करने के बाद ही अपने मुख में कुछ भी ग्रहण कीजिए। ऐसे 10 बजे तक है जो चतुर्दशी तिथि है हमारी, 10 बजे तक है। और शिवरात्रि के दिन पूजा के लिए हमें कैसे तैयार होनी है, जो कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ, फिर भी जल्दी जल्दी से थोड़ा सा आपको एक बार रिपीट करा देती हूँ। और आप सभी को महाशिवरात्रि की ढेरों सारी शुभकामनाएं। तो सबसे पहले तो अपने पति को प्रणाम करनी है, उसके बाद स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद आप अपना सोलह श्रृंगार कर लीजिए, जो ही श्रृंगार करती हैं। और उसके बाद आपको मंदिर जानी है। मंदिर में जाकर भगवान का पूजा अर्चना करने के दौरान आपको शिव मंत्र बोलते रहनी है, जो ही आपको आता है। और कुछ ना आता हो तो ओम नमः शिवाय का मंत्र का जाप भी आप कर सकती हैं। और जो ही आपको मिला है उससे ही आप अभिषेक कर लीजिए, दूध हो, दही हो, घी हो या सिर्फ साधारण जल हो। तो इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए आपको पूजा अर्चना करनी है। अगर आप मंदिर नहीं जा सकते हैं, आप लोग पूछते हैं दीदी छोटे छोटे बच्चे हैं तो घर में कर लें, तो हाँ आप आराम से शिव जी की पूजा घर में भी कर सकते हैं। मन चंगा तो कठौती में गंगा, कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन मंदिर जानी चाहिए। महाशिवरात्रि के दिन मंदिर जाना बहुत अधिक मतलब सही रहता है, शुभ रहता है। तो आप देख लीजिएगा, अगर नहीं जा पाते हैं तो आप घरों में भी कर सकते हैं पूजा, ठीक है। तो यहीं तक का था हमारा वीडियो। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोग को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए।